हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी आज के इस वीडियो में आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ छत्तीस साइज ब्लाउज का कटिंग और stitching, जो belt blouse बनेगा हमारा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं आपको पूरा मेजरमेंट समझा दे रही हूँ। तो देखिए, ब्लाउज की जो रेडी लंबाई है साढ़े चौदह इंच है और इसका चेस्ट साइज है छत्तीस इंच और जो कमर की पूरा राउंड है तीस इंच और बाजू की लंबाई दस इंच रखेंगे हम और गला आगे का छः इंच रेडी रहेगा और बैक का गला डीप में दस इंच रहेगा, दस से साढ़े दस इंच हम रखेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं बहुत ही सिंपल तरीका बताने वाली हूँ blouse ki cutting और stitching का। अगर आप बिल्कुल बिगनर हैं तो भी आप इस वीडियो को देख करके एक अच्छा blouse cutting और सिलाई दोनों कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये हमारा साड़ी का पीस है और यह अस्तर वाला पीस है हमारा। तो साड़ी वाले पीस को अलग करेंगे और अब हम माप के हिसाब से अस्तर को फोल्ड करेंगे। तो देखिए, यहाँ पे हम अस्तर को फोल्ड कर रहे हैं। तो जितना चेस्ट साइज है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम अस्तर फोल्ड करेंगे। तो जैसे कि छत्तीस साइज चेस्ट है तो उसका चौथाई भाग नौ इंच होगा। तो नौ इंच में हम दो इंच प्लस करके इसे फोल्ड किए हैं। तो यहाँ पे हम ग्यारह इंच में कपड़े को फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से। तो कपड़े को हम यहाँ पे ग्यारह इंच में फोल्ड कर लिए हैं, देखिए इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, फोल्ड करने के बाद से ग्यारह इंच में हम कपड़े को फोल्ड कर लिए हैं और उसके बाद से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा बाहर के साइड दिख रहा है उसे इस तरह से हम कट कर लेंगे बिल्कुल बराबर से। और मैं आपको बैक और फ्रंट दोनों साइड की कटिंग एक ही साथ करके दिखाऊंगी। तो देखिए, जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट कर लिए हैं और अब इसे हम लंबाई के हिसाब से फोल्ड कर लेंगे कपड़े को। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से कपड़े को हम देखिए ओपन भाग है इस तरह से। तो देखिए, एक्स्ट्रा कपड़ा निकालने के बाद से कपड़े को हम फोल्ड करेंगे क्योंकि बैक और फ्रंट दोनों पार्ट की कटिंग हम एक ही साथ कर रहे हैं। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स, आपको कितना में कपड़ा फोल्ड करना है कि जैसे कि आप देख सकते हैं कि लंबाई हमें साढ़े चौदह इंच रेडी रखना है। तो रेडी लंबाई से बस हमें एक इंच बढ़ा करके फोल्ड करना है। तो देखिए, यहाँ पे हम साढ़े पंद्रह इंच में फोल्ड कर लिए हैं कपड़े को और नीचे के साइड जो हमारा बच रहा है वो नीचे के साइड वाला जो है हमारा फ्रंट पार्ट का है, क्योंकि belt blouse बन रहा है तो बैक पार्ट से हम फ्रंट पार्ट को एक इंच बढ़ा करके लेंगे। तो इतना कपड़ा तो देखिए फ्रेंड्स फोल्ड कर लिए हम साढ़े पंद्रह इंच में एक इंच बढ़ा करके। अब नीचे के साइड देखिए एक इंच दो पॉइंट पे मार्किंग कर लेंगे इस तरह से, इस साइड भी, और इस लाइन को हम सीधा कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, सीधा करने के बाद से जो एक्स्ट्रा कपड़ा बच रहा है उसे हम कट कर लेंगे। तो नीचे वाला जो होगा वो हमारा फ्रंट पार्ट का हो जाएगा और ये जो ऊपर वाला पार्ट है वो बैक पार्ट का हो जाएगा। तो इसे निकालने के बाद से देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे माप लेंगे। तो डीप नेक में हमारी ब्लाउज बन रही है। तो यहाँ पे देखिए गले की जो चौड़ाई है वो हम ढाई इंच ले रहे हैं। गले की चौड़ाई ढाई इंच लेंगे और यहाँ से शोल्डर भी हम तीन इंच में दो पॉइंट कम ले लेंगे। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक देखिए फ्रेंड्स, साढ़े पाँच इंच में हम शोल्डर लिए हैं। तो डीप नेक में छत्तीस साइज में साढ़े पाँच इंच शोल्डर बिल्कुल परफेक्ट होता है। तो देखिए इस तरह से लाइन को सीधा करेंगे और यहाँ से आर्म होल की लंबाई हम ले लेंगे छः इंच और एक बॉक्स बनाएंगे आर्म होल में गोलाई देने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बैक पार्ट में गोलाई देंगे। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे हम डेढ़ इंच लेते हैं, क्योंकि डेढ़ इंच पे हम बैक पार्ट में गोलाई देते हैं। अब यहाँ से ले लेंगे सीने का चौथाई भाग। तो जैसे कि छत्तीस साइज हमारा ब्लाउज का साइज है तो छत्तीस साइज का चौथाई भाग हो गया नौ इंच और दो इंच हमारा मार्जिन का, आप चाहें तो डेढ़ इंच भी मार्जिन के लिए ले सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, तीस साइज कमर है तो तीस का चौथाई भाग यहाँ पे हमारा साढ़े सात इंच हो गया और एक इंच प्लेट के लिए और दो इंच हमारा मार्जिन का, तो उतना ही हम रहने देंगे। उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स, अब हल्के हाथों से हम देखिए इस तरह से आर्म होल में गोलाई दे देंगे। तो इस तरह से आर्म होल में गोलाई देने के बाद से देखिए फ्रंट पार्ट में हम इतना बढ़ा अंदर की साइड लेते हैं आधा इंच और फ्रंट पार्ट की भी हम मार्किंग कर लेंगे देखिए इस तरह से। तो अब कटिंग करेंगे बाहर की साइड, क्योंकि दोनों पार्ट हमें एक ही साथ निकालना है। और देखिए इस तरह से लाइन को आपको अच्छे से मिला लेना है ताकि फिटिंग का भी आपको क्लियर हो जाए। अब इसके बाद से देखिए फ्रेंड्स, गले की मार्किंग हम बाद में करेंगे दोनों पार्ट अलग-अलग करके। अब यहाँ तक कि हमारी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है और इसी मार्किंग के ऊपर हम कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ पे एक कट लगा देंगे, जहाँ भी आपका चेस्ट का माप आ रहा है वहाँ पे कट लगा देते हैं तो फिटिंग के टाइम हमें समझ में आता है कि हमें सिलाई यहीं से लगानी है। तो ऊपर की साइड से इसे कट करके देखिए फ्रेंड्स, दोनों पार्ट को हम अलग-अलग कर लेंगे। तो बैक पार्ट को हम साइड में रख लेंगे और हम फ्रंट पार्ट में जो भी चेंजेस करना है वो हम करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, फ्रंट पार्ट में अब हम गले की मार्किंग सबसे पहले करेंगे। तो गले की चौड़ाई हम ले लेंगे ढाई इंच और गले की जो रेडी लंबाई है वो हमें रखनी है छः इंच। तो आधा इंच हमारा शोल्डर में दबेगा, तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम आधा इंच बढ़ा करके लेंगे, यानी गले की जो लंबाई हम यहाँ पे ले रहे हैं साढ़े छः इंच ले लें। तो देखिए नीचे के साइड से हम गले की जो चौड़ाई है वो रखेंगे तीन इंच में दो पॉइंट कम और इस तरह से एक बॉक्स रेडी करेंगे। उसके बाद से हम गले में गोलाई देंगे। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से गले में हम गोलाई दे देंगे। तो गले में गोलाई हम दे दिए हैं। अब उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जाएंगे हम आधा इंच अंदर के साइड, क्योंकि आर्म होल में फ्रंट पार्ट में हम आधा इंच अंदर के साइड गोलाई देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से हमें इतना इसमें भी कट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, टक्स पॉइंट निकालने का सबसे इजी तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ कि जैसे यहाँ का जो एरिया शोल्डर सॉरी कंधा का जो हमारा बच रहा है बस उसको आपको हाफ करना है और एक मार्किंग कर लेनी है। और उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स छत्तीस साइज में हम ऊपर से टक्स पॉइंट की मार्किंग करते हैं, देखिए साढ़े नौ इंच पे। तो जो आधा आप किए हैं बस वहीं पे आपको मेजर टेप को रखना है और यहाँ पे साढ़े नौ इंच पे एक मार्क कर लेना है। और ये तरीका हर एक साइज के लिए है टक्स पॉइंट निकालने का। तो यहाँ पे हम देखिए साढ़े नौ इंच ले ले रहे हैं और साढ़े नौ इंच पे एक मार्क कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स आपको सबसे आसान तरीका मैं बता रही हूँ। अब यहाँ से यहाँ तक देखिए फ्रेंड्स डेढ़ इंच पे आपको एक मार्किंग कर लेनी है, यानी ये आपका मेन टक्स पॉइंट मिल गया है। अब इसके राउंड में आपको मार्किंग करनी है। तो यहाँ से यहाँ तक लेकर देखिए डेढ़ इंच लेंगे और फिर फिर से देखिए यहाँ से यहाँ से भी हम डेढ़ इंच ही ले लेंगे। और फिर ठीक इसके सामने आपको देखिए यहाँ भी आपको डेढ़ इंच ही ले लेना है और यहाँ भी आपको डेढ़ इंच ही ले लेना है। देखिए इस तरह से। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही इजीली हमारा टक्स पॉइंट हमें मिल गया है। अब हम इसी निशान को दूसरे साइड बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स जैसे कि belt blouse हमारा बन रहा है तो फ्रंट में आपको बेल्ट की मार्किंग कितना इंच पे करनी है वो भी मैं आपको क्लियर करूंगी। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स आधा इंच जो हम एक्स्ट्रा लेते हैं नीचे दबाने के लिए सिलाई में, पहले उसकी मार्किंग कर लेंगे और उस लाइन को सीधा कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आधा इंच मार्जिन वाला कपड़ा हम सीधा कर लिए हैं। अब हम देखिए यहाँ से साढ़े तीन इंच पे मार्क करेंगे बंद भाग के तरफ से और आधा इंच हम डाउन करेंगे इस साइड, तो इस साइड हम तीन इंच पर ही मार्क कर लेंगे। देखिए इस तरह से। और उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा राउंड शेप देना है यहाँ पे, बिल्कुल स्ट्रेट पट्टी हम कभी नहीं कट करते हैं क्योंकि उससे हमारी ब्लाउज की शेप ख़राब हो जाती है।
तो देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा यहाँ से हमें डाउन करते हुए इसमें सेफ देना है। देखिए इस तरह से। तो देखिए इस तरह से अगर यहाँ पे आप सेप देते हैं तो यहाँ पे जो हमारा टक्स आता है उसमें कपड़ा ज़्यादा जाता है तो उससे हमारी ब्लाउज लटकती नहीं है, तो उसमें गोलाई में सेप हमें देना होता है। तो अब हम देखिए कितना हमें किस टक्स में कपड़ा पकड़ना है, ये भी मैं आपको क्लियर करूँगी। तो देखिए सबसे पहले जो नीचे वाला टक्स है उसमें हम थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा लेते हैं, तो उसको भी मैं आपको बता दे रही हूँ। तो इसमें हम कपड़ा लेते हैं डेढ़ इंच। तो डेढ़ इंच को आपको दोनों साइड हाफ कर लेना है। देखिए इस तरह से इस साइड आपको ले लेना है एक इंच में दो पॉइंट कम, और इस साइड भी आपको ले लेना है एक इंच में दो पॉइंट कम। तो इस तरह से देखिए नीचे वाला जो हमारा टक्स होता है उसमें हम इतना कपड़ा लेते हैं। अब देखिए इस साइड का जो हमारा टक्स होता है, देखिए आप देख सकते हैं, तो उसमें हमें ज़्यादा कपड़ा नहीं लेना होता है, बस थोड़ा सा हमें पकड़ना होता है। देखिए इस तरह से। तो इसमें आपको इतना ही लेना है और सेम इतना ही आपको इन दोनों टक्स में कपड़ा लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मार्किंग यहाँ पे हमारी कंप्लीट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि बस इसी टक्स में हमें डेढ़ इंच कपड़ा लेना होता है। बाकी जो भी टक्स है तीन टक्स में हमें थोड़ा कम कम कपड़ा लेना है। तो ये भी मैं आपको क्लियर कर दी हूँ। अब यहाँ पे देखिए ये जो हम एक्स्ट्रा मार्किंग किए हैं उसको कट कर लेंगे। तो इसको कटिंग करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स, पहले हम गले गले की भी कटिंग कर लेंगे एक ही साथ में। तो फ्रंट पार्ट की मार्किंग हमारी हो चुकी है और कटिंग भी क्लियर है। अब हम बैक पार्ट की गले की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम ऊपर की साइड से गले की चौड़ाई लेंगे ढाई इंच और गले की जो लेंथ है हमें साढ़े दस इंच रेडी रखनी है। तो हम यहाँ पे ग्यारह इंच ले रहे हैं, आधा इंच बढ़ा करके लेते हैं जो हमारा शोल्डर में दबता है। और नीचे की साइड से देखिए फ्रेंड्स, गले की चौड़ाई ले लेंगे तीन इंच और इस तरह से एक बॉक्स रेडी करेंगे। अब इसमें गले में हम शेप देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे गले में हम शेप देंगे। तो इस तरह से आपको मार्किंग कर लेनी है और गले में थोड़ा सा बाहर की साइड देते हुए हम गले में शेप दे दिए हैं। और बैक पार्ट में देखिए फ्रेंड्स, trucks हम कितना इंच पे डालते हैं, तो साइड से हम ले लेंगे साढ़े चार इंच और नीचे से trucks की जो लंबाई है वो भी साढ़े चार इंच ही होगी और इसमें हम बस एक इंच ही कपड़ा लेते हैं।
तो इस तरह से आपको इसे सीधा कर लेना है और आधा इंच इस साइड और आधा इंच इस साइड। तो बैक पार्ट में इतना ही कपड़ा हम trucks में दबाते हैं और इसी निशान को हम दूसरे साइड भी बना लेंगे इस तरह से देखिए। तो फ्रेंड्स देखिए अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे, यानी बाजू की कटिंग करेंगे। तो देखिए कपड़ा हमारा दो लेयर में है। अब इसे देखिए फोर फोल्ड में कर लेंगे और फोर फोल्ड में आपको कितना करना है मैं आपको बता रही हूँ। तो देखिए कितने लोगों का, जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो आर्म होल की जो गोलाई होती है ना, इस गोलाई से आस्तीन की गोलाई कम पड़ जाती है या फिर ज़्यादा हो जाती है। तो किस तरीके से आप कटिंग करें कि इसकी गोलाई और आपकी आस्तीन की गोलाई बिल्कुल सेम आए। तो मैं हर साइज के लिए ट्रिक आपको बता रही हूँ कि कपड़ा देखिए फ्रेंड्स फोर फोल्ड में हमारा हो चुका है और उसके बाद से देखिए मैं यहाँ पे आपको मार्किंग करना तो फ्रेंड्स देखिए कपड़े की जो लंबाई है तो लंबाई आपको अपने हिसाब से बाजू की लंबाई रख सकते हैं, लेकिन ये जो चौड़ाई होती है कितने साइज में आपको कितना रखना है ये मैं आपको क्लियर करने वाली हूँ। तो जैसे कि देखिए सीने सीना जैसे 36 इंच है तो 36 इंच का चौथाई भाग कितना हुआ, 9 इंच हुआ। तो आप किसी भी साइज का ब्लाउज बना रहे हैं तो उसका चौथाई भाग आपको निकाल लेना है, उसमें आधा इंच प्लस कर देना है। तो देखिए यहाँ पे देखिए साढ़े नौ इंच में हम कपड़े की चौड़ाई लिए हैं। तो साढ़े नौ इंच में कपड़े की चौड़ाई लिए हैं तो इससे हमारी इसकी आस्तीन की जो गोलाई है और ये आर्म होल की गोलाई बिल्कुल सेम आएगी, मैं आपको अभी दिखा रही हूँ। तो यहाँ से देखिए फ्रेंड्स लंबाई साढ़े दस इंच लिए हैं हम और इस तरह से एक बॉक्स रेडी करेंगे। और ऊपर की साइड से देखिए बड़ी स्लीव्स में हमें तीन इंच डाउन करना होता है और दो इंच बिल्कुल स्ट्रेट छोड़ेंगे देखिए इस तरह से, क्योंकि ये मार्जिन वाला पार्ट है हमारा। और उसके बाद से हम बाजू में गोलाई देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से बाजू में गोलाई हम दे दिए हैं। अब हम अंदर वाले जो देखिए जो आगे का हमारा आसन का गोलाई होता है उसमें भी हम इतना गोलाई देते हैं। तो देखिए दोनों साइड की गोलाई दे दिए हैं। और यहाँ से देखिए बाजू की जो मोहरी है वो साढ़े पाँच इंच है और डेढ़ इंच हम यहाँ पे मार्जिन ले ले रहे हैं। और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स मार्जिन वाली लाइन से मार्जिन वाली लाइन को और फिटिंग वाली लाइन से फिटिंग वाली लाइन को मिला लेंगे। और अब देखिए इस तरह से हम स्लीव्स की कटिंग कर रहे हैं। तो इस तरीके से आप अगर स्लीव्स की कटिंग करते हैं तो आपकी आसन की गोलाई और आस्तीन की गोलाई दोनों सेम आती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो देखिए फ्रेंड्स इसकी कटिंग हम बाद में कर लेंगे और आप देख सकते हैं।
इसको रख करके मैं आपको बता दे रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सेम आई है, इतना हमारा ऊपर के साइड शोल्डर ज्वाइंट में चला जाएगा और बिल्कुल सेम आया है। तो इसी तरीके से आपको स्लीव्स की कटिंग करनी है, वो भी हर साइज़ के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए, इसी तरह से आपको कटिंग कर लेनी है। आधा इंच मार्जिन छोड़ते हुए आपको कपड़े को कट कर लेना है। अब इसकी मैं आपको सिलाई करके बता रही हूँ पूरा डिटेल में, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहें। तो देखिए फ्रेंड्स, बैक पार्ट को हम ले लिए हैं और देखिए नीचे के साइड पाइपिंग और वर्क दिया हुआ है, तो इसे हम कैसे रेडी करेंगे। तो अगर आप इसे ज्वाइंट करके अंदर के साइड फोल्ड करते हैं तो आपका पाइपिंग अंदर के साइड चला जाएगा। तो देखिए उसके लिए हमें सिंपली क्या करना है कि आधा इंच हम पहले अस्तर को फोल्ड कर लेंगे देखिए नीचे के साइड से, क्योंकि आधा इंच ही हम मार्जिन के लिए लेते हैं नीचे के साइड। तो आधा इंच फोल्ड करने के बाद से देखिए आपको क्या करना है, सिंपल आपको बैक पार्ट को उल्टा कर लेना है और इसका उल्टा साइड और दोनों का उल्टा साइड मिलाते हुए देखिए बिल्कुल कॉर्नर पे सिलाई लगा करके हम अस्तर को मेन कपड़े से स्टिच कर लेंगे। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका होता है जो हमारा वर्क और पाइपिंग रेडी दिया होता है बाजू या बैक पार्ट के लिए। तो उसे हम इसी तरह से रेडी करते हैं क्योंकि उसमें हम कमर पट्टी भी नहीं ज्वाइन कर सकते नहीं तो पाइपिंग हमारी अंदर के साइड चली जाएगी। और सिंपली आपको देखिए किनारे पे सिलाई लगा करके अस्तर को मेन कपड़े से स्टिच कर लेना है और हाथ से आपको फिनिशिंग देते हुए सिलाई लगानी है। तो देखिए फ्रेंड्स, सिंपली हम इसी तरह से किनारे पे सिलाई लगा करके अस्तर को मेन कपड़े से ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, लास्ट तक हमारी सिलाई लग चुकी है। जो अस्तर के बाहर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसे हम कट करके फिनिशिंग कर लेंगे बैक पार्ट को। और सेम इसी प्रोसेस के साथ आपको फ्रंट पार्ट को रेडी करना है। तो फ्रंट पार्ट में हमारा वर्क नहीं दिया रहता है, तो सिंपली जैसे हम ऊपर की साइड से ज्वाइंट लगा करके अंदर की साइड फोल्ड करते हैं, उसी तरह से आपको फ्रंट पार्ट को रेडी कर लेना है।
तो देखिए जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट कर दिए हैं और बैक पार्ट हमारा स्टिच हो चुका है। अब देखिए फ्रंट पार्ट को भी हमें स्टिच करके नीचे से कमर पट्टी ज्वाइंट कर लिए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, स्लीव्स भी आपको सेम उसी तरह से बनाना है। पहले नीचे की साइड से आपको आधा इंच फोल्ड करना है, क्योंकि स्लीव्स में भी हमारा पाइपिंग और वर्क ऑलरेडी दिया हुआ है। अब इसे भी हम उल्टा करेंगे और जो हमारा अस्तर वाला बाजू है उसे इसमें हम ज्वाइंट कर लेंगे स्टिच करके। तो देखिए फ्रेंड्स, अस्तर को स्टिच कर लिए हैं मेन कपड़े में हम। अब बाकी इसमें जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको भी कट करके हम निकाल लेंगे इस तरह से। और सेम इसी तरह से आपको दूसरा बाजू रेडी कर लेना है। बिल्कुल अस्तर के बराबर से आपको कपड़े को कट कर लेना है, बिल्कुल कपड़ा एक्स्ट्रा नहीं रहना चाहिए। तो देखिए बाजू भी हमारा रेडी हो चुका है और दूसरा बाजू भी आप देख सकते हैं कि सेम इसी तरह से हम इसे भी स्टिच कर लिए हैं। अब इसे रखेंगे साइड में, हम फ्रंट पार्ट को लिए हैं। तो फ्रंट पार्ट में देखिए हम मार्किंग किए थे जो बेल्ट के लिए, पहले हम बेल्ट कट करते हैं। तो आपको अच्छे से डबल में बैठा लेना है फ्रंट पार्ट को और पहले बेल्ट कट कर लेना है। तो जैसे कि मैं इसे फ्रंट ओपन बना रही हूँ तो यहाँ से आपको कट कर लेना है। और कट करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स, अब हम ऊपर वाले पार्ट को नहीं कट करेंगे, सबसे पहले सेंटर का जो trucks होता है उसे सिलेंगे। तो देखिए सेंटर वाला जो trucks होता है उसे एक ही साथ हम स्टिच करते हैं, देखिए इस तरह से। अब देखिए नीचे की साइड हम सबसे पहले जो नीचे के साइड का जो trucks होता है इसमें हम लगभग डेढ़ इंच कपड़ा दोनों साइड मिला करके लेते हैं। तो एक इंच में दो पॉइंट कम होता है हमारा डबल में। तो देखिए नीचे वाले trucks में हम थोड़ा ज़्यादा कपड़ा लेते हैं इस तरह से देखिए, ताकि trucks हमारा उभर के आए। और जो साइड वाले trucks होता है जो हम अभी लगा रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा कम कपड़ा लेते हैं। तो इसमें एक चाप से एक पॉइंट आप बढ़ा करके ले सकते हैं, ज़्यादा कपड़ा नहीं दबाते हैं। तो देखिए ये भी trucks हमारा बहुत ही इजीली लग गया। और सेम इतना ही कपड़ा हम पकड़ेंगे। आर्म होल के साइड का जो हमारा trucks होता है उसमें भी हम एक चाप ही कपड़ा लेते हैं, ज़्यादा नहीं लेते हैं। और trucks को कभी भी आपको ऊपर की साइड से ज़्यादा और नीचे की साइड बिल्कुल तिरछे में लगाना होता है। तो सेम उसी तरह से देखिए फ्रेंड्स, दूसरे साइड भी हम trucks लगा लिए हैं। अब हम ब्लाउज को बिल्कुल बीचों बीच से कट करके अलग कर लेंगे।
तो सेंटर से ब्लाउज़ को कट कर लिए हैं हम, दोनों पार्ट हमारा अलग अलग हो चुका है। तो कट करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स, जो बीचों बीच का ट्रक्स होता है उसे हम दोबारा से स्टिच करते हैं क्योंकि उभरने लगता है। और अगर कहीं भी ज़्यादा या कम कपड़ा पकड़े हो आप तो बराबर भी हम कर लेते हैं इसी के साथ। तो इस काम को आपको ज़रूर करना है कि इस बीच वाले ट्रक्स को दोबारा से आपको अच्छा कर लेना है और एक बार चेक कर लेना है कि दोनों बराबर आ रहा है कि नहीं। तो देखिए उसको चेक करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स, अब हम बेल्ट ज्वाइंट करेंगे। तो ऊपर की साइड से आपको सीधा उल्टे का ध्यान रखते हुए बेल्ट को ज्वाइंट कर लेना है। तो बेल्ट ज्वाइंट कर, करते टाइम आपको ज़्यादा कपड़ा नहीं लेना है, आधा इंच कपड़ा दबाना है आपको मार्जिन में। अब जो भी एक्स्ट्रा होगा उसे कट कर लेंगे। और सेम इसी तरह से देखिए फ्रेंड्स, दूसरे साइड भी हम बेल्ट को ज्वाइंट कर लिए हैं। अब एक बार फिर से चेक करेंगे कि दोनों पार्ट हमारा बराबर है या नहीं। और उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम जो हुक की काज बनती है वो वाली पट्टी इसमें हम ज्वाइंट कर रहे हैं। तो देखिए, तो इसे लेफ़्ट साइड हम ज्वाइंट करते हैं, नीचे की साइड से आपको ज्वाइंट करके ऊपर की साइड फोल्ड करना होता है। पट्टी की चौड़ाई आप ढाई इंच ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ से हम फोल्ड करते हुए तो नीचे की साइड आपको फिनिशिंग से फोल्ड करना है। पट्टी को पहले ही फोल्ड कर लेना है क्योंकि नीचे कमर पट्टी ऑलरेडी पहले हमारी ज्वाइंट हो चुकी है। अब इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से फोल्ड करते हुए बिल्कुल कॉर्नर पे एक सिलाई लगाएँगे और उसके बाद से जो भी एक्स्ट्रा ऊपर की साइड कपड़ा है उसे कट कर लेंगे और फिर दोबारा से देखिए फ्रेंड्स, एक पैर का मार्जिन लेते हुए अब हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए काज वाली पट्टी हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम हुकाई वाली जो पट्टी होती है उसे ज्वाइंट करेंगे। तो हमारा अस्तर के कपड़े से इसे हम ज्वाइंट करते हैं। तो देखिए इस तरह से इसको हम सीधे साइड से ज्वाइंट करके उल्टे साइड फोल्ड करते हैं। देखिए इस तरह से। तो नीचे के साइड थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा रखेंगे फोल्डिंग के लिए, क्योंकि कमर पट्टी ऑलरेडी पहले से ज्वाइंट कर लिए हैं। तो देखिए आधा इंच हम बढ़ा करके नीचे के साइड लिए हैं। अब उसको देखिए अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और डबल करते हुए हम एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे इस तरह से, क्योंकि तुरपाई के बाद इस पट इस सिलाई को आप निकाल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए दोनों पार्ट हमारा ज्वाइंट हो चुका है। अब हम एक बार गले को चेक करेंगे कि गला का जो गोलाई है बिल्कुल सेम आ रहा है कि नहीं। तो देखिए काज पट्टी के तरफ का जो हमारा थोड़ा सा गला है बड़ा ऊपर का पट्टी हो रहा तो उसे कट करके बराबर कर लेंगे और गले को हम चेक कर लिए, बिल्कुल परफेक्ट आया है। अब उसे साइड में कर देंगे और बैक पार्ट को लेंगे। बैक पार्ट में देखिए फ्रेंड्स, बैक पार्ट पार्ट का जो ट्रक्स होता है उसे हम लगाएंगे इस तरह से। सेम इसी तरह से देखिए फ्रेंड्स, दूसरे साइड भी हम टक्स लगा लिए हैं।
और अब हम शोल्डर ज्वाइंट करेंगे। तो डीप नेक में आपको शोल्डर कैसे ज्वाइंट करना है कि आपका गला न गिरे, तो उसके लिए आपको देखिए फ्रेंड्स, गले की साइड आपको ज़्यादा दबाना है और आर्म होल की साइड थोड़ा सा कम दबाना है, यानी तिरछे में सिलाई लगानी है। तो देखिए शोल्डर ज्वाइंट कर लिए हैं। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक इंच चौड़ी पट्टी लिए हैं जो उरेबी पट्टी है, और हम गोल्डन कलर कंट्रास्ट कलर का हम इसमें पाइपिंग ऐड करेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको पाइपिंग वाली पट्टी को पहले किनारे से आधा इंच, सॉरी एक चाप आपको फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करने के बाद से ही आपको पाइपिंग ज्वाइंट करनी है ब्लाउज में। ऊपर की साइड से देखिए फ्रेंड्स, एक चाप आपको कपड़ा पकड़ते हुए दबाना है, पाइपिंग में ज़्यादा कपड़ा नहीं लेना है आपको, नहीं तो पाइपिंग मोटी हो जाएगी। तो इसी तरह से देखिए फ्रेंड्स, पाइपिंग वाली पट्टी को हम पूरे गले पे बिल्कुल बराबर से कपड़ा पकड़ते हुए ज्वाइंट कर लेंगे सीधे साइड से। तो पट्टी को आपको बिल्कुल खींचना नहीं है, जितना आपका गला का राउंड है आराम से आपको उतना कवर कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि पट्टी को हम पूरे गले में ज्वाइंट कर लिए हैं। अब हम पाइपिंग में गोलाई देंगे। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स, आधा इंच आपको बाहर की साइड करके कट करना है पाइपिंग को, और इस साइड भी आपका आधा इंच बाहर की साइड होना चाहिए। तो देखिए पाइपिंग में हम गोलाई देंगे। तो मार्जिन वाला जो कपड़ा है उसे अंदर की साइड हम फोल्ड करते हुए गोलाई देते हैं ताकि पाइपिंग की जो गोलाई है अच्छे से उभर के आए। और इसी तरह से बिल्कुल बराबर से गोलाई देते हुए आपको पूरे गले को स्टिच कर लेना है। देखिए इस तरह से। तो मार्जिन वाला जो कपड़ा एक चाप आपका है वो बिल्कुल बीचों बीच में आपका जाएगा, तभी आपका पाइपिंग फिनिशिंग से बनेगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से तरीके से अगर आप पाइपिंग बनाते हैं तो पाइपिंग आपकी बिल्कुल बराबर से बनेगी। और आप देख सकते हैं कि लास्ट तक पाइपिंग को हम स्टिच कर लिए हैं गोलाई दे करके। और देखिए बिना धागे का बहुत ही फिनिशिंग के साथ पाइपिंग रेडी हुआ है। और अब हम बाजू ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए सेंटर पे जो कट लगाते हैं बाजू का, वो हम शोल्डर के ज्वाइंट के पास उसको रखते हुए देखिए आगे के आर्म होल में देखिए इतना हम कपड़े को कट। तो फ्रेंड्स बाजू के सेंटर में जो कट होता है उसे नीचे तक मिलाते आएंगे और जहाँ भी आ रहा है वहाँ से इसे स्टिच कर लेंगे। देखिए इस तरह से।
तो बाजू का जो सेंटर कट आता है उसको एक बार आपको चेक कर लेना है कि जहाँ आप शोल्डर ज्वाइंट किए हैं वहाँ पर आ रहा है कि नहीं। और देखिए इस तरह से हल्के हाथों से आपको राउंड देते हुए बाजू को ज्वाइंट करना है। बाजू को बिल्कुल खींचना नहीं है और ज़्यादा लूजिंग भी नहीं देनी है। और इसी तरह से फ्रेंड्स देखिए दूसरे साइड भी हम बाजू को ज्वाइंट कर लिए हैं। तो देखिए बाजू ज्वाइंट करने के बाद से हम सबसे पहले सीधे साइड से फिटिंग के लिए एक सिलाई लगाते हैं। ये जो सिलाई होती है गुम सिलाई होती है। आप इसे अगर ब्लाउज़ को उल्टा करेंगे तो ये सिलाई बिल्कुल बीचों बीच में गुम हो जाती है। और इसी तरह से आपको दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेनी है। अब हम ब्लाउज़ को पलट करके देखिए कमर की माप लेंगे तो देखिए कमर हमें बनाना है तीस इंच। तो तीस इंच पे आपको उंगली रखते हुए बाकी जो भी कपड़ा बच रहा है उसे पहले आपको डबल में करना है। और डबल में करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स साढ़े तीन इंच हमारा आ रहा है तो उसका हाफ कर लेंगे। तो साढ़े तीन इंच का हाफ आपको डेढ़ इंच दो पॉइंट ले लेना है कमर का निशान में। और ऊपर की साइड देखिए फ्रेंड्स जहाँ भी हमारा बाजू का फिटिंग आ रहा है वहाँ तक आपको सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से अगर आप कमर की मार्किंग करते हैं तो बिल्कुल परफेक्ट कमर की फिटिंग आती है। और इसी तरह से फ्रेंड्स दूसरे साइड भी हम फिटिंग लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ब्लाउज़ की फिटिंग लग चुकी है। अब हम इसे इसमें फैब्रिक लटकन लगाएंगे। तो उसके लिए हम रेडीमेड यहाँ पे डोरी लिए हैं और ये स्क्वायर में तीन पीस कट किए हैं। तो इसमें तीन फैब्रिक लटकन हमें बनाना है। तो एक लग चुका है, दूसरा भी आपको बिल्कुल उसके पास से ही स्टिच करना है। देखिए तीनों लटकन को आपको बिल्कुल पास पास से स्टिच कर लेना है। और अब इसे देखिए हम सीधा करेंगे, फैब्रिक लटकन बनके रेडी हो चुका है। अब हम ढाई
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ब्लाउज का फाइनल लुक कितना अच्छा आया है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे।